Now sulphate, sulphate के लिए बेरियम क्लोराइड टेस्ट जो हमने सल्फाइड, सल्फाइड में भी किया है, तो बेरियम क्लोराइड डाल दिया, अगर N A two S O four है तो बेरियम sulphate बन जाता है और two N A C L. That barium sulphate के पीपीटी वाइट कलर के होते हैं और वो कोई सा भी एसिड डाल के देख लो, एच सी एल डाल दिया, एच टू एस ओ फोर डाल दिया, तो वो किसी में सोल्यूबल नहीं होते। तो आप डिफ्रेंशिएट कर सकते हो सल्फाइट में, S O three two negative में और sulphate में, दोनों का सेम टेस्ट था, barium chloride test. Barium chloride test sulphite भी देते हैं, sulphate भी देते हैं। सल्फाइट में क्या था, ये जो बी एस ओ थ्री वहां पे बना था वो सोल्यूबल हो जाता था एसिड में, लेकिन अगर sulphate है वो इनसोल्यूबल होगा। तो यहाँ से आप पहचान कर सकते हो कि सल्फाइट है या sulphate है। उसके बाद है match stick test, very important test. ये थ्री मार्क्स में डायरेक्ट भी पूछ सकते हैं कि मैच स्टिक टेस्ट किसके लिए होता है और एक्सप्लेन करो। बहुत आसान टेस्ट है। देखो, make a paste by mixing the given salt. आपको एक पेस्ट बनाना है वॉच ग्लास पे, डायरेक्ट साल्ट लेना है, यहाँ पर आपको ना डब्ल्यू ई लेना ना एस ई लेना, सीधा साल्ट लेना है थोड़ा सा और उसमें N A two C O three sodium carbonate डाल देना है। एक दो ड्रॉप पानी की डाल देनी है और एक पेस्ट बनाना है। वो पेस्ट बन जाए, एक मैच स्टिक माचिस की सीक लेनी है या झाड़ू वाली, तो उस मैच स्टिक के ऊपर उस आ, पेस्ट को अप्लाई करना है। अब उस मैच स्टिक को हमें बर्नर में, फ्लेम में रेड हॉट करना है। रेड हॉट करने के बाद जब वो पूरी तरह रेड हॉट हो जाए, एक चाइना डिश में पहले से आप सोडियम नाइट्रोप्रोसाइड का सॉल्यूशन रखोगे और एकदम उस रेड हॉट टिप को आप उस सॉल्यूशन के अंदर डाल दोगे, ठीक है, जो आपने चाइना डिश में लिया हुआ है। तो आपको वॉयलेट कलर के, पर्पल वॉयलेट कलर के स्ट्रीक्स, धारियां सी नजर आएंगी। अगर वो नजर आ रही हैं तो मतलब पक्का sulphate था। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट टेस्ट है। इसकी रिएक्शन देखो, sulphate लिया, कोई भी sulphate हो सकता है, copper sulphate, sodium sulphate, anything. तो मान लो कॉपर sulphate है, पहले आप उसको सोडियम कार्बोनेट ऐड कर रहे हो तो वो सोडियम sulphate में कन्वर्ट हो जाएगा, N A two S O four बन गया। कोई और sulphate भी हो सकता है, डायरेक्ट सोडियम कार्ब sulphate भी मिल सकता है। तो सीधा सा मकसद क्या था सोडियम कार्बोनेट डालने का, जैसे सोडा एक्सट्रैक्ट बनाते हैं ऐसे ही यहाँ पर आपने सॉलिड फॉर्म में सोडियम कार्बोनेट के साथ पेस्ट बनाया है, तो वो पेस्ट अब N A two S O four बन चुका है, ठीक है, N A two S O four बन गया। अब मैच स्टिक में कार्बन होता है, तो वो जो कार्बन है वो इस सोडियम sulphate के साथ फोर सी ओ और जला रहे हैं ना, हम रिएक्शन कर रहे हैं एन ए टू एस, तो सोडियम सल्फाइड बना देता है, ठीक है। मेन हमें सोडियम सल्फाइड चाहिए, तो सोडियम सल्फाइड अब हम वो रेड हॉट फॉर्म में सोडियम सल्फाइड ही है। सोडियम सल्फाइड चाइना डिश में रखे हुए ये सॉल्यूशन है N A two F E C N five N O, sodium nitroprusside solution. इसके साथ ये बनाता है। ये रिएक्शन याद आई, सल्फाइड में करी थी।
तो रिपीट होंगी रिएक्शंस, ध्यान रखना। तो N A four F E C N five N O S purple colour का कंपाउंड बनता है। स्ट्रीक्स, ऐसे ऐसे धारियाँ नजर आती हैं, दिख रही हैं तुम्हें, ऐसे ऐसे धारियाँ नजर आएँगी, तो मतलब sulphate प्रेजेंट है। तो मैचस्टिक टेस्ट अभी तक जितने टेस्ट कराए हैं सबसे इंपॉर्टेंट टेस्ट था। नाउ थायोसल्फेट, इसका टेस्ट रेयरली आता है, फिर भी आप एक दो याद कर सकते हो। सिल्वर नाइट्रेट टेस्ट, अगर सल्फ थायोसल्फेट है, थायोसल्फेट क्या होता है, S two O three two negative. Thiosulphate में जब सिल्वर नाइट्रेट ऐड कर दिया तो सिल्वर थायोसल, अ, sulphate बन जाता है, A G two S two O three, ये वाइट कलर का कंपाउंड है। ये धीरे धीरे अपना कलर चेंज करता है, कभी येलो हो जाएगा वाइट से, फिर ऑरेंज, फिर ब्राउन, और थोड़ी देर बाद ये ब्लैक हो जाता है। मतलब अगर ब्लैक हो गया तो पक्का थायोसल्फेट था। ऐसा होता क्यों है? क्योंकि ये पानी से, पानी तो है ही है सिल्वर नाइट्रेट के सॉल्यूशन में, रिएक्ट कर करके धीरे धीरे ए जी टू एस बना देता है, डिकम्पोज हो जाता है, ये स्टेबल नहीं होता। सिल्वर जो थायोसल्फेट बना है दिस इज नॉट स्टेबल, धीरे धीरे एक दो मिनट में ये ब्लैक कलर का ये बना देता है, मतलब थायोसल्फेट प्रेजेंट था। तो थायोसल्फेट का एक और टेस्ट है फेरिक क्लोराइड टेस्ट और आयोडीन सॉल्यूशन टेस्ट, ये आप देख सकते हो, बुक से देख लेना, फेरिक क्लोराइड टेस्ट और iodine solution test, not so important.